एक जल का लोटा हमेशा इस स्थान पर भर के रखा करो। दुख, बीमारियाँ, रोग, संकट, कर्ज, पीड़ा हमेशा परिवार से दूर रहेगी और मनोकामना भी पूर्ण होगी। आप सभी जानते होंगे हमारा घर वास्तु हिसाब से नहीं बना होता है, साथ ही घर पर कई तरह के पैतृक और जो है वास्तु संबंधी दोष भी उत्पन्न हो ही जाते हैं। ऐसी स्थिति में जल एक ऐसा जो है साधन माना जाता है, एक ऐसी वस्तु मानी जाती है, एक ऐसा पदार्थ माना जाता है जो कि अग्नि, वायु, जल तत्व को जो है बैलेंस करने का कार्य करता है। ऐसी स्थिति में एक लोटा जल सब समस्याओं का हल शास्त्रों में कहा गया है। आप सभी शिव भक्तों को, माता रानी के भक्तों को मेरा श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, जय माता दी। कैसे हैं आप सभी? आप सभी जानते होंगे हमेशा जल की महत्वता सर्वश्रेष्ठ कही गई है। शास्त्रों में वर्णित है अग्नि तत्व, वायु तत्व और जल तत्व, यह जो तीन चीजें होती है यह मनुष्य के मन मस्तिष्क पर अपना गहरा प्रभाव छोड़ती हैं। ऐसे में हम अग्नि तत्व और वायु तत्व को तो उतना प्रमुख रूप से जो है अपने स्थिर जो है कहने का अर्थ है बैलेंस नहीं कर पाते। एक ऐसा जल तत्व कहा जाता है, जल एक ऐसी वस्तु होती है जो अग्नि तत्व और वायु तत्व को भी पूर्ण रूप से बैलेंस करने का कार्य करता है। ऐसी स्थिति में आप सभी को प्रयत्न करना है कि आप कुछ भी नहीं कर सके तो हमेशा जो है पानी का लोटा, जल का लोटा एक ऐसे स्थान पर सही विधि से, हालाँकि यह बात जानते सभी होंगे कि जल का लोटा रखना चाहिए, कहाँ पर कैसे रखना चाहिए, परंतु इसका सही उपयोग बहुत कम लोग जानते हैं, जिस कारण से पूजा पाठ का कहीं ना कहीं फल पूर्ण रूप से प्राप्त नहीं हो पाता है और हमें लगता है कि मानसिक शारीरिक रूप से हम परेशान क्यों हो रहे हैं। तो ध्यान से सुनिए कब कैसे रखना है। तो सबसे पहले हम जानते हैं अपने घर के मंदिर का जल का लोटा। यह जल का लोटा आप अपने घर के मंदिर में जो है, दुकान का मंदिर हो वहाँ पर भी रख सकते हैं, घर के जो मंदिर है वहाँ पर भी रख सकते हैं। कब रखना है ध्यान से सुनिए। आप सभी जब पूजा पाठ से निवृत्त हो जाएं, सब कार्य आपके पूर्ण रूप से जो है फिनिश हो जाए, खत्म हो जाए, उसके बाद जो है आप सभी को जो पहले आप जल का लोटा रखते थे उसे अलग कर लीजिए। एक साफ स्वच्छ जो है तांबे का या जैसा भी छोटे स्वरूप में, गिलास के स्वरूप में जल का लोटा आपको अपने जो रस जो मंदिर है ना वहाँ पर रखना चाहिए। यह जल का लोटा भगवान जी इसे ग्रहण करते हैं और जो है ग्रहण करने के बाद यह यहीं पर विराजमान मंदिर में कई तरह की हमारी पॉजिटिव एनर्जी, मंत्रों की शक्ति से यह अभिमंत्रित हो जाता है। आपने बड़े-बड़े मंदिरों में भी देखा होगा। अब इस जल के लोटे को आपको रख देना है और इस जल के लोटे में आप चाहें तो एक तुलसी का पत्ता भी रख सकते हैं, नहीं तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। साधारण सरल तरीके से घर के मंदिर में सभी देवी देवता वास करते हैं, तो जल के लोटे में तुलसी का पत्ता नहीं डाल सकते, कोई बात नहीं, इसे आप ढक कर भी रख सकते हैं, नहीं तो बिना ढके भी रखने में कोई दोष नहीं है। आपने यह जल का लोटा जैसे सुबह पूजा कर ली, आपने रख देना है दुकान में, घर में भी दिया बत्ती के बाद। उसके बाद शाम के समय इस जल के लोटे को आप सभी को जो है थोड़ा सा प्रसाद के स्वरूप में ग्रहण करना है। उसके बाद थोड़ा सा घर में इसका छिड़काव करना है।
और साथ साथ खाने में भी मिला सकते हैं, ठीक है। इस बात का ध्यान रखते हुए कार्य करें। अब यह जल का लोटा आपने नया लेना है, दोबारा से इसे भर लेना है, खाली कर देना है इसे, चाहे किसी पौधे गमले में भी डाल सकते हैं। साथ के साथ इस बात का भी ध्यान रखें कि आप सभी अब एक दूसरा साफ स्वच्छ जल का लोटा लें और उसे दोबारा से अपने घर के मंदिर में रखें, ठीक है। और यही प्रक्रिया आप सुबह अपनाएं। इस तरह से नियमबद्ध तरीके से आपको अपने घर की रसोई में एक जल का लोटा हमेशा भरकर रखना चाहिए। यह कई तरह के वास्तु दोष, पितृदोष और हमारे जो घर की सभी परेशानियों को दूर कर कर सभी तरह के बैलेंस का कार्य करता है। दूसरा जल का लोटा आप सभी को आवश्यक रूप से अपने घर की रसोई में भर के रखना चाहिए। घर की रसोई में माँ अन्नपूर्णा का वास है, हमारे पितृ देवी देवताओं का वास है। ऐसा शास्त्र वर्णन कहता है कि आप सभी को आवश्यक रूप से एक जल का लोटा अपने घर की रसोई में भी भर कर रखना चाहिए। संभव हो तो उस जल के लोटे के ऊपर एक छोटी सी कटोरी रखें। शिव महापुराण का यह उपाय है। उसके ऊपर एक चावल का दाना रखें ताकि हमारे पितृ देवता, हमारे सभी देवी देवता जो है, आपने सुना भी होगा अपनी दादी नानी के मुंह से कि कभी भी रसोई घर में जो रोटी का बर्तन होता है वह रात को पूरी तरह से खाली नहीं रखना चाहिए, उसमें एक रोटी बचा कर रखनी चाहिए। आजकल इन दिनों को, इन चीज़ों को सब भूलते चले जा रहे हैं, जिस कारण से हारी बीमारी ज़्यादा प्रभावी हो रही है। ऐसी स्थिति में आप एक जो है रोटी उस के हॉटपॉट में बचा कर भी रख सकते हैं, रोटी रखने के बर्तन में। ऐसा न कर पाने की स्थिति में एक जल का लोटा जब शाम के समय रात को सब काम से आप निवृत्त हो जाएं तो एक जल का लोटा भरें, उसके ऊपर एक चावल का दाना रख के कटोरी में सुबह के समय इस जल के लोटे को आपके घर के दरवाजे पर आपको छिड़काव करना है, ठीक है। घर के दरवाजे पर छिड़काव करने से किसी का कुछ किया कराया है रात भर में घर के दरवाजे पर, या कोई वास्तु दोष है, कोई पितृ दोष इत्यादि है, तो वह भी पूर्ण रूप से कट जाता है। ऐसा शास्त्र विधान कहता है कि इससे हमारे पितृ भी अधोगति में गए या किसी न किसी स्वरूप में अतृप्त हैं तो वह तृप्त हो जाते हैं। तो यह जल का लोटा हमेशा दो लोटा जल जो है एक अपने रसोई घर में और एक अपना मंदिर में भर कर रखना चाहिए। घर के दरवाजे पर इसका छिड़काव करें। जो एक दाना चावल का बचा हुआ है उसे श्री शिवाय नमस्तुभ्यम या नमः शिवाय ओम या जो है जो भी आप सरल सा मंत्र पूजा के समय बोलते हैं वह बोलते हुए आपको शिवलिंग के ऊपर समर्पित कर देना है। यह मनोकामना का सबसे सुंदर सरल कार्य बताया गया है। इन्हें उपाय कह लीजिए, नियम कह लीजिए, प्रत्येक महिला पुरुष इनको करते भी हैं। इनमें कोई पैसा लगना है ना ज़्यादा समय लगना है, परंतु इनके अनगिनत प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष लाभ कहे गए हैं। तो कोशिश करें आप सभी इन सरल से कार्यों को जरूर से करने का। इनके बहुत सारे बेनिफिट हैं। मानसिक शारीरिक पीड़ा खत्म होती है और जीवन की सब तकलीफ हमेशा के लिए दूर हो जाती है। तो करके देखिएगा, निश्चित ही आपके भाग्य परिवर्तित होंगे, दुख दरिद्रता का आपके नाश होगा सदा सर्वदा के लिए। यह उपाय कार्य छोटे छोटे से हैं, परंतु यह बहुत फल देते हैं, बहुत सरलतम तरीके से हो जाते हैं। चलते फिरते उठते बैठते नियमबद्ध तरीके से इस कार्य को करें।
हमेशा हमारी रसोई घर में अन्नपूर्णा माता का वास होता है। जैसा खाए अन्न वैसा हो जाए मन, ऐसा शास्त्रों में वर्णित है। तो भोजन बनाते हैं तो बड़े प्रेम पूर्वक उसे बनाना चाहिए, बहुत स्वच्छ साफ मन से बनाना चाहिए। और आप सभी को सबसे प्रथम रोटी गौ माता के लिए निकाल कर रखनी चाहिए, इस बात का भी आप सभी को ध्यान रखना चाहिए। साथ के साथ शास्त्रों में कहा गया है कि घर की जो रसोई है उसमें कभी भी हल्दी ख़त्म ना हो, घी ख़त्म ना हो और चावल जो है यह साक्षात माँ लक्ष्मी के स्वरूप में जाने जाते हैं और बहुत शुभता को प्रदान करने वाले होते हैं। ऐसी स्थिति में आप सभी इस बात का ध्यान रखें कि यह चीज़ें कभी ख़त्म ना हो, यह पूर्ण रूप से घर में विराजमान हो और हमेशा जो है यह बरकत के स्वरूप में जानी जाती है। इनको ख़त्म होने से पहले ही लाकर रख लेना चाहिए। लोग क्या करते हैं कि सब खत्म हो जाए उसके बाद जो है इन्हें लाते हैं, फिर सोचते हैं कि हमारे पीड़ा कहाँ पर परेशानी हो रही है। तो कुछ ना कुछ यह पूजा पाठ के छोटे छोटे से नियम होते हैं जिन्हें कर लिया जाए तो निश्चित ही भाग्य उदय होता है। रोज जो है घर के मंदिर में दीपदान और एक जल के लोटे का नियम, आप कुछ भी नहीं कर सकते, कोई उपाय इत्यादि आपसे बनते नहीं करते, तो आप सभी साधारण सरल तरीके से शिव जी पर एक जल का लोटा जरूर से समर्पित किया करें। नवग्रहों की दशा इससे सुधरती है, रोग कर्ज संकट सदा सर्वदा के लिए कट जाते हैं। तो प्रयत्न करें जीवन में जब परेशानियां बढ़ रही हों तो एक लोटा जल का यह साधारण सरल उपाय करने का नियम बांध लीजिए। आप सभी में से जो भक्त करते हैं वह मुझे कमेंट्स के द्वारा ज़रूर से बताइएगा कि दीदी हम सभी करते हैं। जो नहीं कर पाते हैं वह सभी मुझे कहें कि दीदी आज से नियम लेंगे। कमेंट्स के द्वारा श्री शिवाय नमस्तुभ्यम या हर हर महादेव जरूर से लिखिएगा। मिलते हैं इसी तरह की नई जानकारी के साथ। हर हर महादेव।